नमस्कार दोस्तों। सो फ्रेंड्स, मध्य प्रदेश शासन द्वारा एक बार फिर से वैकेंसी यहाँ पर रिलीज़ कर दी गई। रिक्रूटमेंट ऑफिशियल वेबसाइट पे आ चुका है। अलग अलग पोस्ट इसमें आप पे शामिल की जा रही। अच्छी बात यह है कि इसमें आप लोगों से कोई भी ग्रेजुएशन कोर्स नहीं मांगा जा रहा है, कोई भी इसमें आप लोगों से डिप्लोमा कोर्स भी नहीं मांगा जा रहा। सिंपल आप लोग जो है टेंथ क्लास पास हो या फिर आप लोग ट्वेल्थ क्लास पास हो, आप सब लोग इस वैकेंसी को अप्लाई कर सकते हैं। मेल फीमेल, महिला पुरुष दोनों इन वैकेंसी के लिए अप्लाई करें। दोस्तों ये All india vacancy यहाँ पे रहने वाली है। आप किसी भी राज्य से, किसी भी स्टेट से ये All india भर्ती रहेगी, आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए आपको एप्लीकेशन फॉर्म दे दिया गया है। एप्लीकेशन फॉर्म अब आपको फिल करना होगा। सबसे पहले हेडिंग पढ़ लें। ये जो वैकेंसी इस बार जो रिलीज़ हुई, लिखा है Bhopal memorial hospital and research centre. देखिए लिखा है भोपाल स्मारक अस्पताल एवं अनुसंधान केंद्र। तो दोस्तों BHOPAL MEMORIAL HOSPITAL भोपाल के तहत ये वैकेंसी का नोटिफिकेशन आपको प्रोवाइड कराया जा रहा। टेम्परेरी बेसिस पे ये पोस्ट यहाँ पे शामिल कर ली गई। आईसीएमआर द्वारा ये प्रोजेक्ट आप लोगों के लिए रहेगा। पूरी जानकारी वीडियो में कवर करेंगे। सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को भी सब्सक्राइब करें। मध्य प्रदेश शासन की हर वैकेंसी की जानकारी आगे आपको मिलती रहेगी। वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को आप पे क्लिक करें। मध्य प्रदेश शासन की हर वैकेंसी की इन्फॉर्मेशन इसी तरीके से आगे भी पाते रहें। तो बिल्कुल शुरुआत कर देते हैं अपने अपडेट को, बढ़ जाते हैं इन्फॉर्मेशन की ओर। तो दोस्तों जो भी आप लोगों की ज्वाइनिंग है मध्य प्रदेश भोपाल में आप लोगों को मिल जाएगी। अब बात करते हैं कौन सी पोस्ट है, कितने पद हैं, सैलरी आपको कितनी मिलेगी, क्या-क्या योग्यता इसमें आप लोगों से मांगा जा रहा है अप्लाई करने के लिए, और जॉब का ड्यूरेशन क्या रहेगा, एज लिमिट आपकी क्या रहेगी। तो देखिए सबसे पहले बता दिया गया, पहली जो पोस्ट इसमें यहाँ पे जो शामिल की गई प्रोजेक्ट हेल्थ असिस्टेंट की रहेगी। इसमें सिर्फ एक ही पद यहाँ पे शामिल किया जा रहा। सत्रह हज़ार रुपये पर मंथ ये आपको सैलरी मिलेगी। हाई स्कूल दसवीं कक्षा अगर आप लोग पास हैं, टेंथ क्लास आप लोग पास हैं, आप लोग अप्लाई करें। देखिए लिखा है और इक्विवेलेंट, मीन्स इक्विवेलेंट कोई और क्वालिफिकेशन है इसी के समकक्ष तो भी अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन आपको पाँच साल का एक्सपीरियंस चाहिए रेलेवेंट फील्ड में, और गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन से आप लोगों को यहाँ पे पाँच साल का अनुभव रहना चाहिए। इंटरमीडिएट है और साइंस सब्जेक्ट में Bsc लाइफ साइंस में तो आप लोगों को यहाँ पे प्राथमिकता मिलेगी, आप लोग भी इसको अप्लाई कर सकते हैं। सिंपल टेंथ क्लास पास है और फाइव ईयर का एक्सपीरियंस है, आप लोग आवेदन कर दें। तीन महीनों के लिए आपको ज्वाइनिंग मिलेगी, जिसको बाद में आगे भी बढ़ाया जा सकता है, एक्सटेंड भी किया जा सकता है। अट्ठाईस साल उम्र इसमें आप लोगों के लिए रखी गई। इसके बाद सेकंड नंबर पे जो पोस्ट है, देखिए लिखा है प्रोजेक्ट टेक्नीशियन। तो प्रोजेक्ट टेक्नीशियन का एक पद है, सत्रह हज़ार रुपये इसमें भी आपको सैलरी मिलने वाली है। हाई स्कूल टेंथ क्लास आप लोगों को यहाँ पे पास होना जरूरी है। इक्विवेलेंट समकक्ष कोई और क्वालिफिकेशन है तो भी अप्लाई करें।
पाँच साल का आपको जो है एक्सपीरियंस भी मांगा जा रहा है रेलेवेंट फील्ड में और गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट के तहत आपके पास ये अनुभव रहना चाहिए। आईटीआई कैंडिडेट भी इसको अप्लाई कर सकते हैं। और दोस्तों देखिए इंटरमीडिएट Bsc वाले कैंडिडेट भी इसमें अप्लाई करें और आप लोग भी इसको आवेदन कर पाएंगे, आपको भी इसमें एक्सपीरियंस चाहिए पड़ेगा। और Bsc वाले जो भी कैंडिडेट हैं, आप लोगों का जो भी यहाँ पे देखिए Bsc की जो डिग्री है, दो या फिर तीन साल का एक्सपीरियंस उसको यहाँ पे मान किया जाएगा। तीन महीनों के लिए आपको इसमें यहाँ पे ज्वाइनिंग मिलेगी, बाद में इसको बढ़ाया भी जा सकता है। अट्ठाईस साल उम्र इसमें आप लोगों के लिए रखी गई। इसके बाद प्रोजेक्ट फील्ड असिस्टेंट के लिए पोस्ट है, इसमें एक पद है, इसमें भी सत्रह हज़ार रुपये आपको सैलरी मिलेगी। टेंथ क्लास आप लोग पास हो, पाँच साल का एक्सपीरियंस मांगा जा रहा है गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट के तहत। और दोस्तों देखिए आप लोग जो है सर्टिफिकेट कोर्स रखते हैं एक साल का मेडिकल लैब टेक्नीशियन का, आप लोग भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। Bsc लाइफ साइंस कैंडिडेट भी इसमें आवेदन कर पाएंगे। तीन महीनों का आपको यहाँ पर ज्वाइनिंग मिलने वाली है, जिसको बाद में एक्सटेंड भी किया जा सकता है। अट्ठाईस साल उम्र इसमें आप लोगों के लिए रखी गई। तो दोस्तों इसके लिए आप लोगों को अप्लाई करना है। अप्लाई करने के लिए सबसे नीचे की तरफ आप लोगों को एप्लीकेशन फॉर्म का फॉर्मेट इसमें आप लोगों को दे दिया गया है। तो ये आपको फॉर्म का फॉर्मेट आपको यहाँ पे मिल जाएगा। एप्लीकेशन यहाँ पे जो नोटिफिकेशन है तो नोटिफिकेशन में आप लोग इसको डाउनलोड कर लेना। सारी जानकारी इसमें आप लोग अपने यहाँ पे प्रोवाइड कराएं। सारी इन्फॉर्मेशन इसमें आपको आपने देनी होगी। Basic detail, communication detail, qualification की डिटेल, सारी जानकारी आपको इसमें प्रोवाइड करानी है। और जितने भी आपके सर्टिफिकेट्स हैं, जितनी भी आपकी क्वालिफिकेशंस हैं, मार्कशीट्स हैं, आपको एनक्लोज करनी है। कॉपी फोटोकॉपी का सेट भी आप लोगों को भेजना होगा। और इसमें आपको फ़ीस का पेमेंट भी करना है। तो कितनी फ़ीस का पेमेंट आप लोग करेंगे तो ये जानकारी भी इसमें मैं आपको यहाँ पे प्रोवाइड करा देता हूँ। तो देखिए जो कैंडिडेट्स यहाँ पे अनरिजर्व वाले हैं आपको फाइव हंड्रेड रुपीज़ का फ़ीस का पेमेंट करना है। ओबीसी कैंडिडेट्स हैं तो आप लोगों को भी पाँच सौ रुपये का ये फ़ीस का पेमेंट करना होगा। एस सीज, एस टीज़ और जो पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट्स हैं आपको कोई भी फ़ीस देने की ज़रूरत नहीं है, आप लोगों के लिए फॉर्म फ्री रहने वाला है। और जो भी कैंडिडेट्स देखिए अनरिजर्व और ओबीसी वाले हैं, पाँच सौ रुपये का आपको डिमांड ड्राफ्ट ये बनवाना होगा। और किसके फेवर में बनवाना है तो ये जानकारी आपको इसमें यहाँ पे मिल जाएगी। और ये डिमांड ड्राफ्ट जो है आप लोगों को अपने आवेदन के साथ ओरिजिनल आपको सबमिट करना होगा। तो दोस्तों सारी जानकारी जो है आपका एप्लीकेशन फॉर्म, जो भी आपका यहाँ पे सर्टिफिकेट्स हैं आपको सेल्फ अटेस्ट करके फोटोकॉपी का सेट ये भी आपको प्रोवाइड कराना है। साथ ही साथ जो भी आपका डिमांड ड्राफ्ट है तो ये भी आपको भेजना होगा। तो ये सारी जानकारी आप लोगों को एक पते पर भेज देनी है, वो मैं आपको जानकारी बता देता हूँ। तो बिल्कुल आप सभी लोग देख सकते हैं Submit their application form duly filled with self-attested copies of all credentials in support of education qualifications, age, caste, community, hard copies by speed post, by hand। तो स्पीड पोस्ट के माध्यम से भी आप लोग भेज सकते हैं और बाय हैंड कार्यालय में भी जमा कर सकते हैं। और आवेदन करने की जो लास्ट डेट है 31 अक्टूबर 2022 रहने वाली है। और दोस्तों 31 अक्टूबर तक आप लोगों का आवेदन वहाँ पे पहुँच जाना चाहिए। और जो भी आपका एनवेलप है कुछ इस तरीके से आपको लिखना होगा, एप्लीकेशंस जो है फॉर द पोस्ट ऑफ, तो आप पोस्ट को मेंशन करना है एट BMHRC, और ये एड्रेस आपको दे दिया गया है, इस एड्रेस पे आपका आवेदन पूरा पहुंच जाना चाहिए। तो दोस्तों जो भी इन्फॉर्मेशन थी वो मैंने यहाँ पे कवर की। जो भी वैकेंसी इसमें यहाँ पे जो शामिल की गई कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस पे रहने वाली है, टेम्परेरी बेसिस पे आप लोगों को अभी ज्वाइनिंग मिलेगी और हो सकता है आपके ज्वाइनिंग को एक्सटेंड भी किया जा सकता है, ऐसा यहाँ पे इसमें लिखा है। प्रोजेक्ट बेस ये वैकेंसी यहाँ पर रिलीज़ हुई है, तो आप लोगों को प्रोजेक्ट के तहत ही काम करना होगा। तो 31 अक्टूबर शाम के 5 बजे तक का समय आपको दिया जा रहा है, जल्दी से आप सब लोग जो है आवेदन कर सकते हैं। ये जो इन्फॉर्मेशन है थोड़ी लेट हमें ज़रूर यहाँ पे मिली है, लेकिन जैसी ही मिली हमने आपको जानकारी प्रोवाइड करा दी। तो सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को भी सब्सक्राइब करें, कोई भी अपडेट जो है अब आपसे छूटना छूटना नहीं चाहिए। तो वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के राइट बटन को आप क्लिक करें। मध्य प्रदेश शासन की हर वैकेंसी की जानकारी आगे भी पाते रहें। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Thank you so much.